नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सरोज शर्मा और आप देख रहे हैं हमारे channel Haryana update daily news. बात करेंगे Rewari की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए Rewari के अंदर जो पहली बड़ी खबर, Rewari में डीसी के आदेश पर काम शुरू। देखिए आप सभी को बताइए कि जैसे ही बारिश होती है Rewari के अंदर तो हर जगह पानी पानी भर जाता है। इसके बाद लोगों ने भी शिकायत करी और डीसी ने भी इसके हम कह सकते हैं एक्शन लिया इसके खिलाफ और जल्द से जल्द कहा कि नालों को साफ़ किया जाए। मैं आपको फ़ोटो दिखाता हूँ, उसके बाद देखिए काम शुरू भी हो गए। यहाँ पर जो नालों की सफाई की गई है, कहा जा रहा है कि नालों की सफाई से बिल्कुल भी अब पानी जमा नहीं होगा। हालांकि ज़्यादातर जगह जो Rewari के अंदर अधिकतर नालों की सफाई हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि पूरी तरीके से नालों की जो सफाई यहाँ पर चल रही है Rewari के अंदर। डीसी ने सख्त आदेश दिए थे कि जल्द से जल्द हमें मतलब इसकी रिपोर्ट चाहिए पूरी और जितने भी नाले Rewari के अंदर सभी को जल्द से जल्द साफ किया जाए ताकि लोगों को बिल्कुल भी परेशानी ना हो। इसके बाद देखिए दूसरी बड़ी खबर, Rewari के लोगों के लिए एक और परेशानी। देखिए गर्मी लगातार बढ़ती जा रही है और परेशानी अब ये है कि लाइट नहीं आ रही Rewari के अंदर। अगर हम बात करें Rewari के अंदर लाइट की तो काफ़ी ऐसी जगह है जहाँ पर पूरी पूरी रात लाइट नहीं आ रही। कई लोगों ने मुझे बताया कि उनके घर कभी आती है लाइट एक घंटे फिर नहीं आती, एक घंटे आती एक घंटे नहीं आती, इस टाइप से मतलब पूरी रात परेशान होते हैं। ज़्यादातर जगह मुझे यही सुनने को मिला है कि रात को पाँच घंटे लाइट नहीं आई, कहीं तीन घंटे, कहीं छः घंटे। तो देखिए एक बड़ी हम कह सकते हैं परेशानी का है, क्योंकि गर्मी ज़्यादा है और अगर लाइट नहीं आएगी तो लोग दिक्कत तो सामना उनको करना ही पड़ेगा। अब देखते हैं इसके लिए क्या होती है कार्रवाई। इसके बाद अगली बड़ी खबर आपको बता देता हूँ। देखिए अगली बड़ी खबर है कि एक व्यक्ति है मैकेनिक जो कि आरओ ठीक करने के लिए आया था और जब बाहर आया तो देखा कि उसकी बाइक चोरी हो गई। पूरी खबर यह है कि शक्तिनगर में आरओ ठीक कराने करने के लिए सहबाजपुर खालसा के एक मैकेनिक की बाइक चोरी हो गई है। पुलिस को शिकायत में उसने बताया कि वह एक मकान में आरओ ठीक करने के लिए आया था। मकान के बाहर उसकी बाइक खड़ी करने के बाद जब अंदर आरओ ठीक करने के लिए गया तो पीछे से चोर उसकी बाइक लेकर फरार हो गए। पुलिस ने चोरी का मामला दर्ज कर लिया है और जांच शुरू कर दी है। Rewari की देखिए जितनी बड़ी खबरें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। रोजाना आपको Rewari की बड़ी खबरें हमारे चैनल पर मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद।